निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं ये कसूल। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। सर्वप्रथम आप सब लोगों को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। हिंदी दिवस के इस शुभ अवसर पर एनटीए ने आज जो सूचना जारी की है, जिसमें ये साफ कहा गया है कि 24 सितंबर से हमारी जो परीक्षा है वो होनी तय है। हालांकि अभी तक ये निश्चित नहीं है कि हमारा पास जो एक शेड्यूल है पूरा वो हमें अभी तक नहीं मिला है कि कब हमारी परीक्षा होगी, किस सत्र में होगी, सुबह वाले या शाम वाले में, या फिर हमारे अभी तक हमारे जो रोल नंबर है वो भी उपलब्ध नहीं हुए हैं। लेकिन फिर भी आज एनटीए ने एक तरीके से अपनी एक चुप्पी है, एक मौन है, उसको उन्होंने तोड़ दिया है कि अब जो है चौबीस सितंबर के बाद हमारी परीक्षा होगी। तो चलिए दोस्तों, ऐसे में हम लोगों ने क्या करना है, हम विद्यार्थी हैं और हमारा काम पढ़ाई करना है, तो इसलिए हमारी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो यही है कि हमने अपनी जो तैयारियां हैं उनको उसी तरीके से रखना है जैसे हम आज तक करते आए हैं। तो जैसे जैसे हमारी परीक्षा नज़दीक आ रही है वैसे वैसे ही हमने देखिए शुरू अब किस तरीके से करना है अपनी तैयारियों को अलग तरीके से। तो अब हमारा काम ये बन जाता है कि जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर के या पीछे के वर्षों के जो जितने भी प्रश्न हैं उनको हमने देखना है कि किस तरीके का पैटर्न रहता है, क्या जो है एग्ज़ाम में पूछा जाता है, जो कौन-कौन सी चीज़ें हैं। मतलब इससे आपको बहुत सारी सहायता मिलती है कि परीक्षा को कैसे आपने पास करना है। तो बहुत ज़रूरी होते हैं मॉक टेस्ट देना। तो अब हमारी ये प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ आज से हमने शुरुआत की है इसकी, और इसके साथ ही साथ जो हमारी अन्य क्लासेस चल रही हैं उनको भी हम वैसे ही जारी रखेंगे जैसे अभी तक चल रही थी। तो ये जो हमारी मॉक टेस्ट की सीरीज़ है ये हम पच्चीस पच्चीस प्रश्न इसमें रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे। तो आज से हम इसकी शुरुआत करेंगे जब तक हमारी परीक्षा हो नहीं जाती। तो चलिए आज हिंदी दिवस विशेष पर हम अपना जो इस प्रश्नोत्तरी का पहला भाग है उसको देख लेते हैं कि जो प्रथम भाग के पच्चीस प्रश्न हैं उनको हम देखेंगे। हालांकि इन प्रश्नों को हम ज़्यादा विस्तार से इन पर बात नहीं करेंगे, सिंपली मैं आपको प्रश्न रखूंगा आपके सामने और उसका उत्तर आपको बताऊंगा। ठीक है, यदि इन प्रश्नों में कुछ एक त्रुटियां हों तो उसके लिए भी मैं चाहूँगा आपके जो कमेंट्स हैं वो आएँ और आप जो है अपनी अ, समझ और अपनी राय हमारे साथ साझा कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या एक से। तो पहला प्रश्न है, अपभ्रंश का व्यवहार लोक भाषा के अर्थ में किस शताब्दी में होने लगा? तो विकल्प हैं देखिए, छठवीं शताब्दी, आठवीं, नौवीं या फिर ग्यारहवीं शताब्दी। तो देखिए अपभ्रंश का व्यवहार, जब हम अपनी इस सीरीज़ को पढ़ रहे थे, जो पहले हमने एनटीए के ये जो क्लासेस लगाई हैं हमारी पीछे की वीडियोस में, तो उसमें हमने इस चीज़ को अच्छे से डिस्कस कर लिया था वहाँ पर। अगर आपने हमारी पीछे वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर हमारी यूनिट वाइज जो है, अभी हमने एक दो यूनिट ही की हैं, हालांकि वहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये प्रश्न है ये पहली यूनिट से ही पूछा गया है। क्लियर है? तो देखिए इसका जो सही आंसर क्या होगा वो होगा ऑप्शन डी, ग्यारहवीं शताब्दी। तो ग्यारहवीं शताब्दी में क्या होने लग गया था कि जो Apabhrnsh था उसका व्यवहार लोक भाषा के अर्थ में होने लगा था। क्लियर है ना? तो कब हुआ था ये? ग्यारहवीं शताब्दी। अगला जो प्रश्न देख लेते हैं कि संस्कृत का कोई भी शब्द मन चाहे ढंग से तोड़ मरोड़ कर तद्भव नहीं बनाया जा सकता, यह कथन किसका है? तो देखिए प्रश्न है कि संस्कृत का ऐसा शब्द, कोई भी शब्द मन चाहे ढंग से तोड़ मरोड़ कर तद्भव नहीं बनाया जा सकता। सुनीति कुमार चटर्जी, जॉर्ज ग्रियर्सन, रामविलास शर्मा या फिर नामवर सिंह। तो देखिए ये किसने कहा है संस्कृत की भाषा को कि तद्भव उसको नहीं बनाया जा सकता तोड़ तोड़ मरोड़ करके। तो ये जो बात कही है ये कही है रामविलास शर्मा ने। तो रामविलास शर्मा जो है वो किस तरीके के लेखक हैं, या ये मार्क्सवादी रहे हैं, है ना, आलोचक ज़्यादातर इनकी भाषा पर इन्होंने बहुत सारी इनके ग्रंथ लिखे हैं जो आलोचनात्मक इनकी पुस्तकें हैं, है ना। तो ये किसका कथन है? रामविलास शर्मा का। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि शौरसैनी अपभ्रंश से जो विकसित भाषा है, तो देखिए शौरसैनी से आ रही है पंजाबी, मराठी, गुजराती या फिर सिंधी। तो देखिए शौरसैनी से जो निकली है वो है विकल्प नंबर सी, तो उसका है गुजराती। तो यह था प्रश्न नंबर तीन। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि आभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार वर्ण के कितने भेद हैं। तो देखिए आभ्यंतर प्रयत्न के एक होता है बाह्य, एक होता है आभ्यंतर, ठीक है। तो उसके अनुसार वर्ण के कितने भेद हैं? विकल्प हैं देखिए चार, दो, तीन या फिर पांच। तो ये है चार। तो चार आधारों से क्या है वर्ण के भेद होते हैं आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर पांच जो है ओकार बहुला नहीं है। तो देखिए अगला प्रश्न कहाँ से आया है, जो हमारी भाषा वाले से ही ये चली है पूरा के पूरे प्रश्न। तो इसमें विकल्प देखिए ब्रजभाषा, बुंदेली, कौरवी या फिर कनौजी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कौरवी। जो कौरवी है वो क्या है, ओकार बहुला नहीं है, बल्कि ये कैसी है, आकार बहुला है, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए हिंदुस्तानी शब्द का यूरोप के सॉरी हिंदुस्तानी शब्द यूरोप के लोगों की देन है, कथन किसका है? तो देखिए हिंदुस्तानी जो शब्द है वो यूरोप के लोगों की देन है, ये किसने कहा था? गार्सा दतासी, जॉर्ज ग्रियर्सन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर मिश्र बंधु। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा जॉर्ज ग्रियर्सन। तो उन्होंने कहा था कि हिंदुस्तानी शब्द यूरोप के लोगों की देन है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर सात, किस बोली का अन्य नाम अंतर्वेदी है? तो देखिए भाषा और बोली से ही ये प्रश्न अभी तक पूछे जा रहे हैं जितने भी हैं। तो इसका जो सही आंसर क्या होना चाहिए, ब्रजभाषा है, अवधी है, खड़ी बोली है या फिर मालवी है। तो देखिए अंतर्वेदी पूछा गया है, तो अंतर्वेदी मतलब सीधा सा है ब्रजभाषा से, जो अंतर्वेद की बोली हो, ठीक है ना, अंतर्वेदी इसलिए उसको कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर आठ, गौड़ बहो किसकी रचना है? तो गौड़ बहो के बारे में यहाँ पर पूछा गया है कि गौड़ बहो किसकी रचना है, वाक्पति राज, वररुचि, भरतमुनि या फिर हेमचंद्र। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा वाक्पति राज। क्लियर है, सही आंसर क्या है इसका, वाक्पति राज। इन्होंने कई रचना कही थी गौड़वहो। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक ग्रंथों की रचना किस भाषा में हुई है? जो त्रि त्रिपिटक ग्रंथ हैं उसकी रचना किस भाषा में हुई है, है ना। तो सबसे पहले बात तो यह त्रिपिटक के हमें नाम भी पता होना चाहिए कौन कौन से हैं, तो वो हमने अपनी वीडियोस में अच्छे से डिस्कस कर लिया है इन चीज़ों को। देखिए संस्कृत है, प्राकृत है, अपभ्रंश है या फिर पाली है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पाली, ठीक है। पाली में जो है त्रिपिटक ग्रंथों की रचना हुई है। अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न नंबर दस, मैथिली हिंदी में रचित गद्य की पहली पुस्तक। बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, कई बार एग्जाम में इसको पूछ लिया पूछा गया है, है ना। उक्ति व्यक्ति प्रकरण, वर्ण रत्नाकर, राउलवेल या फिर वसंत विलास। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? वर्ण रत्नाकर। तो मैथिली हिंदी में रचित गद्य की ये पहली पुस्तक है। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश का अंतिम कवि कौन है? तो देखिए आखिरी कवि पूछा है, शालिभद्र सूरी, विजयसेन सूरी, रईधु या फिर लाखू। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रईधु। अपभ्रंश का अंतिम कवि कौन है? रईधु। आगे हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर बारह, अध्यात्म रामायण किसकी रचना है? तो देखिए विकल्प हैं माधवदास, तुलसीदास, ईश्वरदास या फिर नाभादास। तो इसके जो सही उत्तर हैं वो है माधवदास। तो माधवदास ने किस रचना की किसकी रचना की है? अध्यात्म रामायण की। अगला प्रश्न है देखिए, असंगत कथन बताओ। तो इस तरीके के प्रश्न ugc net के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ब्रजभाषा का उदय एक हजार ईस्वी के आसपास शौरसेनी अपभ्रंश के मध्यवर्ती रूप से माना जाता है। दूसरा है देखिए, सूरदास और नंददास ने ब्रजभाषा को साहित्यिक रूप देने में सर्वाधिक योगदान दिया। साहित्य और लोक साहित्य की दृष्टि से ब्रजभाषा बहुत ही संपन्न है। ब्रजभाषा की, की बोली क्षेत्र अयोध्या, इलाहाबाद, फैजाबाद, प्रतापगढ़ इत्यादि हैं। तो ये चार आपको विकल्प दिए हैं, इनमें से सही उत्तर देखना है। तो इसका जो सही उत्तर होगा, होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, ब्रजभाषा की बोली क्षेत्र अयोध्या, इलाहाबाद, फैजाबाद, प्रतापगढ़ इत्यादि हैं। तो ये किसके हैं जो इसमें बोली क्षेत्र लिखे हैं? यह हैं कौरवी के, है ना। तो इन बोली क्षेत्रों को याद रखने के लिए जो ब्रजभाषा के बोली क्षेत्र हैं उनको आप कैसे याद रख सकते हैं, इसके लिए यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक हमने बनाई है कि ट्रिक कैसे है। देखिए, ओ ब्रजवासियों, भरतपुर के करौली गांव में अब आम बरेली आटा खाएगी। तो बरेली जो है दोस्तों वो हमारे जो लोकल लैंग्वेज में है, हिमाचल वाले शायद इसको अच्छे से समझ जाएंगे इजीली कि बिल्ली को बोलते हैं बरेली, ठीक है, बरेली। तो इसको हमने इस तरीके से यहाँ पर रख दिया है ताकि आगे ब्रैकेट में बिल्ली भी लिख दिया है। तो देखिए हमने इसको अप्लाई कैसे करना है। ओ से हमने याद क्या रखना है, ओ से ओकार बहुला। तो जो ब्रज है वो कैसी है, ओकार बहुला भाषा है, ठीक है ना, बोली है। फिर उसके बाद आता है ब्रजवासियों, तो ब्रजवासियों से हमने याद रखना है कि ब्रज भाषा को ये बोला गया है, ठीक है। ओ से हो गया ओकार बहुला, ब्रजवासियों से हो गया ब्रजभाषा, ठीक है। फिर है देखिए भरतपुर, भरतपुर से तो इसका बोली क्षेत्र रहेगा भरतपुर ही, ठीक है। फिर आएगा करौली, तो करौली मतलब जो है, और करौली गांव, गांव का मतलब है गुड़गांव, ठीक है ना। आगे है मैं, मैं से मैनपुरी, अब दो, इससे दो क्षेत्र बनते हैं, अब से अ से अलीगढ़, ब से बदायूं, ठीक है। आम से, आ से आगरा और माँ से मथुरा, ठीक है। फिर बरेली, जो हमने बिल्ली लिखा है ऊपर, उससे बरेली ही रखना है। आटा, आटा का मतलब है एटा। तो इस तरीके से देखिए आपको सिर्फ ये एक पंक्ति याद रखनी है कि ओ ब्रजवासियों, भरतपुर के करौली गांव में अब आम बरेली आटा खाएगी। क्लियर है? तो ये बहुत साधारण सी सिंपल सी ट्रिक है। कई बार यहाँ से इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि इनके बोली क्षेत्र दिए होंगे, उनको आपने मैच करना है, या फिर इस तरीके से जैसे हमने पीछे प्रश्न था दिया हुआ कि तीन चार पंक्तियों में इनकी या विशेषताएं या इसके बोली क्षेत्रों के बारे में दिया जाएगा, तो उनमें से सही कौन सा है। तो इस तरीके से आप इसको अच्छे से याद रख सकते हैं। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। अगला है कि तुलसीदास की कौन सी कृति ब्रजभाषा में नहीं है। तो देखिए तुलसीदास की जो कृति है वो ब्रजभाषा में नहीं है। गीतावली, कृष्ण गीतावली, रामाज्ञा प्रश्न या फिर विनय पत्रिका। तो देखिए इसको याद करने की क्या ट्रिक है। सबसे पहले देख लेते हैं हम इसका कि इसका उत्तर क्या होगा। इसका जो सही उत्तर होगा वो, वो होगा रामाज्ञा प्रश्न। तो रामाज्ञा प्रश्न का जो आ, सही इसकी भाषा क्या है देखिए वो है अवधी। क्लियर है ना। तुलसीदास ने दो भाषाओं में रचनाएं रची हैं, अवधी और ब्रजभाषा में। तो अब हम देख लेते हैं कि आप इसको याद कैसे रख सकते हैं कि तुलसीदास की कौन सी भाषाएं ऐसी, सॉरी, कौन सी रचनाएं ऐसी हैं जो किसमें है, अवधी में है, या कौन सी रचना ऐसी हैं जो ब्रजभाषा में है। तो देखिए ऊपर हमने क्या लिखा है, ट्रिक है इसकी भी एक तरीके से। ब्रजभाषा है, जो ब्रजभाषा में इनकी रचनाएं हैं वो क्या है, इकारांतता में है। ब्रजभाषा में रचित रचनाएं क्या है, इकारांत हैं। और अवधी में क्या है, अकारांत है, अकारांत, ठीक है, जिसके अंत में क्या आ रहा है, अ आ रहा है एक तरीके से। देखिए याद कैसे रखना इनको, बहुत सिंपल है ये। इनकी रचनाएं हैं टोटल कुल कितनी है इनकी रचनाएं, बारह हैं, ठीक है ना। छह उनमें से कैसी हैं, ब्रजभाषा की हैं, छह अवधी की हैं, है ना। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वैराग्य संदीपनी, अंत में क्या आ रहा है, संदीपनी, नी में ई आ रहा है ना, तो इकारांतता, ठीक है। गीतावली इकारांतता, दोहावली इकारांतता, कृष्ण गीतावली इकारांतता, कवितावली इकारांतता, विनय पत्रिका, तो पत्री तक ही इसको आप याद रखिएगा। पत्री का बाद में चलो वो एक चीज है इसमें, है ना, कि ये थोड़ा सा अलग है इसमें, लेकिन ये एक ही है। अधिकता किसकी है देखिए, इकारांतता की है। तो आपने इसको इसी तरीके से याद रखना है, ठीक है। जिसके अंत में क्या आ रहा है, ई आ रहा है, वो क्या है, ब्रजभाषा है। फिर देखिए अकारांतता, अवधि में क्या है, अ से शुरू होता है अवधि, अ से ही अकारांत, ठीक है। राम आ गया प्रश्न, नौ में क्या छुपा है, अ छुपा है। पार्वती मंगल, लौ में अ है। रामचरितमानस सौ में अ है। रामलला नहच्छू, एक इसमें भी अलग है थोड़ा सा, है ना। जानकी मंगल है, अ है। बरवे रामायण है, अ है। अंत में क्या है, अ है। तो देखिए छह रचनाओं में से दस जो रचनाएं हैं वो इकारांत और अकारांत हैं। दो हैं, एक विनय पत्रिका है, विनय पत्रिका को आप पत्री तक ही याद रखिएगा रखिएगा तो इतना ही ठीक है। रामलला मतलब रामलला, तो आकारांत अ आ, इनको आप अलग इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। तो ये छोटा सा प्रयास है, अगर आपको सही लग रहा है तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। अगर कुछ और ट्रिक है इसको याद करने की तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि खड़ी बोली शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया। तो देखिए खड़ी बोली का उल्लेख पूछा गया है कि सबसे पहले किसने किया है। भारतेंदु हरिश्चंद्र, जॉन गिलक्राइस्ट, हालांकि यहाँ पर गिलक्रिस्ट हो गया है, आप इसको ठीक कर लीजिएगा। फिर है महावीर प्रसाद द्विवेदी, लल्लू लाल जी। तो ये चार ऑप्शन हैं, इनमें से सही आपने देखना है कि किसने सबसे पहले सही उल्लेख इसका किया है खड़ी बोली शब्द का। तो खड़ी बोली शब्द का जो प्रथम उल्लेख किया देखिए वो किया है लल्लू जी लाल ने। ये इन्होंने कहाँ किया था, प्रेम सागर में, ठीक है, जो इनकी रचना है उसकी भूमिका में इन्होंने किया था, देखना भूमिका में, ये याद रखना है। अगला प्रश्न है देखिए, सामंती जीवन के प्रति गहरी अरुचि का सजीव चित्रण किस काव्य में मिलता है। तो देखिए सामंती जीवन, ये भी हमने अपनी वीडियो में अच्छे तरीके से पहले पढ़ लिया था, जब हम किस जितने भी Raso sahitya के बारे में पढ़ रहे थे उस वाले लेक्चर में आपको ये चीज़ भी अच्छे से मिल जाएगी, ठीक है। खुमान रासो, बीसलदेव रासो, परमाल रासो या फिर पृथ्वीराज रासो। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है बीसलदेव रासो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिलता है, सामंती जीवन के प्रति गहरी अरुचि। तो बीसलदेव रासो की जो नायिका है राजमती है, जब वो अपना त्याग कर देती है एक तरीके से सुख सुविधाओं का, है ना, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है कि उसमें है सामंती जीवन के प्रति गहरी अरुचि। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि यद्यपि स्वयंभू ने प्रचलित रामकथा के सत्य से पलायन नहीं किया, तथापि राग विराग के दार्शनिक स्थितियां सर्वित की दार्शनिक स्थितियां सर्वत्र प्रधान रही हैं, कथन किसका है। तो स्वयंभू से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। ये देखिए नीचे जितने भी हमारे हिंदी साहित्य इतिहासकार रहे हैं उनके नाम दिए गए हैं, डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर बच्चन सिंह, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो स्वयंभू के संबंध में ये बात किसने कही है, ये कही है डॉक्टर नगेंद्र ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि असत्य कथन फिर से देखना है। तो देखिए एक प्रश्न फिर से वैसे ही आ गया है, अमीर खुसरो को लेकर के ये प्रश्न है। अमीर खुसरो के दो इतिहास ग्रंथ खालिकबारी और तुगलकनामा है।
अगला है, अमीर खुसरो अरबी, फारसी और हिंदी के प्रकांड विद्वान थे। खुसरो ने तबला ईजाद किया और खुसरो ने अपनी भाषा को सर्वप्रथम हिंदवी कहा है। तो ये चार विकल्प हैं, इनमें से सही उत्तर आपने देखना है। तो चलिए सही उत्तर देखते हैं इसका क्या होगा। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प ए, अमीर खुसरो के दो इतिहास ग्रंथ खालिक बारी और तुगलकनामा है। तो देखिए इनके जो दो हैं वो कौन से हैं, खालिक बारी नहीं है इनका इतिहास ग्रंथ, ठीक है, तुगलकनामा है, ठीक है। तो ये क्या है, ये विकल्प गलत है, क्लियर है ना। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि प्रवेशिका हिंदी व्याकरण किसकी पुस्तक का नाम है। तो देखिए हिंदी व्याकरण के लिए अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग पुस्तकें लिखी हैं, तो उन पुस्तकों के नाम भी हमें याद होने चाहिए, कई बार ये भी परीक्षा में पूछा जाता है। तो विकल्प हैं गोविंद नारायण मिश्र, रामावतार शर्मा, रामदहिन मिश्र, कामता प्रसाद गुरु। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रामदहिन मिश्र। तो इनके व्याकरण का नाम क्या है, प्रवेशिका हिंदी व्याकरण, ठीक है ना। आगे हम देख लेते हैं भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति का उल्लेख है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से भी प्रश्न कई बार पूछा जाता है। इन अनुच्छेदों को भी, जो भी हमारे 343 से 351 के अंतर्गत अनुच्छेद आते हैं, उनको भी हमने अपनी पीछे वाली क्लासेस में अच्छे से क्लियर कर लिया है, आप वो भी देख सकते हैं हमारी वीडियोस में जाके। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, अनुच्छेद 350 का ख जो भाग है उसमें इसका उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास का प्रकाशन सन क्या है। देखिए हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास किसने लिखा है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने लिखा है। तो इसका प्रकाशन सन पूछा गया है 1938, 1934, 43 या फिर 1928। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा 1938, ठीक है। 1938 में इन्होंने क्या किया था, इसका प्रकाशन हुआ था। और अगला प्रश्न है देखिए, का तरुवर पंच विडाल पंक्ति किसकी है। तो ये पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार इसको भी परीक्षा में पूछा गया है। तो देखिए कण्हप्पा, डोम्भिप्पा, लुईपा या फिर शबरप्पा। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा लुईपा। अगला प्रश्न है देखिए, पृथ्वीराज रासो को सर्वथा अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वालों में शामिल नहीं है। तो देखिए पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वाले रामचंद्र शुक्ल, गौरी शंकर हीराचंद ओझा, मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या या फिर डॉक्टर बुलर। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या, ठीक है। तो ये मानते हैं इसको प्रमाणिक, जबकि अन्य जो विद्वान हैं वो मानते हैं इसको अप्रमाणिक। अगला प्रश्न है, आलवार संतों के आराध्य देव कौन हैं? तो देखिए क्या प्रश्न पूछा गया है कि आलवार जो संत हैं उनके आराध्य देवता कौन थे? कृष्ण थे, शिव थे, सूर्य थे या फिर विष्णु थे? इस वाली आलवार संतों के लिए भी हमने एक अलग से क्लास तैयार की हुई है। आलवार संतों के बारे में उसमें हमने अच्छे से पढ़ा है कि कौन से आराध्य देव इनके थे। ठीक है, तो इनके जो आराध्य देव हैं देखिए वो हैं विष्णु। तो विष्णु की ये क्या करते थे, उपासना करते थे। आखिरी जो आज का प्रश्न है इस प्रश्नोत्तरी का, देखिए सही क्रम में हमने इनको रखना है। तो इसमें देखिए सबसे पहले है कुवलयमाला कथा, राउलवेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण या फिर वर्ण रत्नाकर। तो सही क्रम हमने बताना है। हमारा जो सही क्रम है वो भी यही है, कुवलयमाला कथा, राउलवेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण और फिर वर्ण रत्नाकर। तो जो राउलवेल आई है वो है 835 में, 835 विक्रमी संवत में। ठीक है, उसके बाद देखिए दूसरे नंबर पर राउलवेल है, ये कब है, ग्यारहवीं शती इसका समय माना जाता है, अनुमानित है ये एक तरीके से, है ना। उसके बाद उक्ति व्यक्ति प्रकरण है जो 1145, ठीक है, 1145 ईस्वी, जबकि वर्ण रत्नाकर जो है वो कब है, चौदहवीं शती में। तो ये थे आज के इस प्रश्नोत्तरी का जो पहला भाग है उसके प्रश्न। अगली प्रश्नोत्तरी में हम 25 और प्रश्नों को लेकर आपके बीच में आएंगे। आपको वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं। अगर कुछ सजेशंस हैं तो आपका, आपकी सजेशंस का स्वागत है। आप बेझिझक हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि हमें इस तरीके से और अच्छे से अपनी इस जो प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ है उसको अच्छे से करने की आवश्यकता है, तो हम उस तरीके से भी इस अपने प्रश्नोत्तरी को करने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।